भाई यहाँ देखिए, जैसे ही सनी पाजी पाकिस्तान में एंट्री करते हैं और आते ही जीप पर इतना जोर से हथौड़ा मारते हैं कि जीप में छेद आर पार हो जाता है। और भाई कमाल की बात तो ये है कि यह हथौड़ा लगने से पहले ही जीप में छेद हो जाता है। अब इसे देखकर तो ऐसा लग रहा है कि जैसे ये जीप कागज या प्लास्टिक की बनी हो। अब रियलिटी में तो ऐसा होता नहीं कि एक हथौड़े से जीप टूट जाए। हथौड़े की रफ्तार इतनी तेज थी कि जीप के दोनों टायर निकलकर दूर जा गिरते हैं। अब भाई जरा सोचिए, क्या ये जीप खिलौना है, हिलाने से ही टूट जा रही है? रियलिटी नाम की भी कोई चीज होती है या नहीं है? और ये क्या, बाद में जब कैमरा जीप पर पड़ता है तो इसके टायर वापस आकर लग जाते हैं और जीप पर हथौड़े से हुआ छेद भी ठीक हो जाता है।
हाँ भाई, ये तो जरूर कोई जादू हो रहा है। वाह।
भाई मूवी में ये कैसी अनोखी जीप दिखाई गई है। पाकिस्तान की इस आर्मी जीप की ना तो कोई नंबर प्लेट है और ना ही कोई यूनिक चीज। और फिर यहाँ के बंदे तो अपने डिफेंस में भी सनी पाजी को मार नहीं पा रहे हैं। और भाई ये कैसा बंदा है जो खड़ा खड़ा ही सो गया है, हा? और इसे तो हथौड़ा लगने से भी कुछ नहीं हो रहा है। इनकी हरकतें देखकर तो ऐसा लग रहा है कि इन्हें ट्रेनिंग नहीं दी गई, सीधा भर्ती कर लिया गया है। हाँ भाई मूवी में सनी पाजी के फाइटिंग सीन तो कमाल के हैं, मतलब ये किसी को भी उठाकर पटक देते हैं और कोई इन्हें टच भी नहीं कर पाता। अब आप इस सीन को ही देख लीजिए, सनी पाजी आर्मी मैन के मुंह पर हथौड़ा मारे जा रहे हैं, मारे जा रहे हैं और ये अपने डिफेंस में इन्हें एक थप्पड़ तक नहीं मार रहा है, मतलब कुछ भी। इस मूवी में सनी पाजी पाकिस्तान जाकर उनकी फौज पर हमला कर रहे हैं और दूसरी फौज वाले बंदे उन्हें दूर खड़े होकर देख रहे हैं। इन्हें देखकर तो ऐसा लग रहा है जैसे कि ये पास जाकर ही इनको गोली मारेंगे, लेकिन भाई बंदूक तो दूर से भी उड़ा देती है। भाई रियल लाइफ में तो ऐसा ही होता है, बंदूक दूर से ही चल जाती है। अब इनका पता नहीं ये क्या करने वाले हैं। इस मूवी में आर्मी मैन को तो ट्रेनिंग बस दिखाने के लिए दी गई है। दोस्तों मूवी में एक लाहौर का सीन दिखाया गया है जो आपको जरूर याद होगा। इस सीन में आसपास दस मस्जिदें दिखाई गई हैं, जैसा कि पाकिस्तान मस्जिदों से ही भरा पड़ा है। भाई मुझे तो कुछ ऐसा ही दिखाई दे रहा है, हमें तो नहीं लगता कि रियल लाइफ में ऐसा होता होगा। आपको क्या लगता है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। अब मूवी की मेन कैरेक्टर ही फेस एक्सप्रेशन सही ना करे तो गलतियां तो होनी ही है। अब आप इस महान हस्ती को ही देख लीजिए, मूवी का एक्टिंग सीन हो, फाइटिंग सीन हो या फिर कोई रोमांटिक सीन हो, यह हमेशा स्माइल करती हुई नजर आती है। क्या बात है, मतलब इन्हें तारा सिंह पर भी तरस नहीं आता। भाई जब वो लड़ता है तब भी हंसती है और जब रोमांटिक होता है तब भी हंसती है। इनका ही पता नहीं चल रहा है कि आखिर ये चाहती क्या है। इनको डायरेक्टर साहब ने एक्टिंग के साथ साथ फेस एक्सप्रेशन सिखाया ही नहीं। दोस्तों Gadar 2 100 करोड़ के बजट में बनी है। ये एक अच्छी मूवी है, लेकिन मूवी में कुछ डायलॉग बहुत ही अजीबो गरीब लिए गए हैं। आप स्क्रीन पर देख सकते हो ये किस एटीट्यूड में बात कर रहा है। भाई ऐसा तो कोई आपस में भी बात नहीं करता है। हाँ दोस्तों वैसे आपको Gadar मूवी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करके हमारे चैनल Filmi Zasoos को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।